सुबुही ने एक बड़ी अच्छी बात कही जिसको लेकर लोगों को थोड़ा अटपटा लगता होगा कि साहब सनातनी मुस्लिम कैसे बोल दिया। अब इसका भी मैं आपको एक टेक्नोलॉजी कनेक्शन बताता हूं। वो क्या है, अगर मैं आपसे पूछूं कि मुस्लिम समाज में आज तक फंडामेंटल साइंस में नोबेल पुरस्कार पाने वाला कोई एक व्यक्ति बताइए। The only Muslim scientist who has got a Nobel Prize in fundamental, any subject of fundamental science, it was Mr. Abdul Samad of Pakistan. He got in 1973, who was born in undivided India. और पूरे आलम इस्लाम में अगर सबसे बड़ा साइंटिस्ट पैदा हुआ है कोई पिछले 100, सवा सौ, दो सौ, तीन सौ साल में, तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जो भारत में हुए। एक जमाने में इस्लाम में भी बहुत विजडम हुआ करता था जब बैतुल हिकमत बगदाद का था। और आपको पता है बैतुल हिकमत जब बगदाद में बना, देखिए कैसे माइंडसेट कहां से कहां चला जाता है। अभी आप लोगों ने कुछ दिन पहले वो देखा होगा ना, हागिया सोफिया की जो कंट्रोवर्सी टर्की में। मजेदार बात जानते क्या थी? जब बैतुल हिकमत यानी यूनिवर्सिटी ऑफ नॉलेज बगदाद में बनी, उसका जो फर्स्ट चीफ था वो कौन था? His name was Ishaq bin Hunain. He was not a Muslim, he was Christian. और वो उस समय रोम के एम्पायर जस्टिनियन के पास भेजते हैं अपने लोगों को कि साहब आप यहां बहुत सारी किताबें रखी हुई हैं, इन्हें हमें दे दीजिए। तो जानते क्या होता है, वो अपने जो सलाहकारों के साथ बाकायदा सलाह करता है कि भाई ये लोग मांग रहे हैं, दे दिया जाए कि नहीं। आप सोचिए उस समय उनके अंदर कट्टरपंथी विचारधारा थी। उसके सलाहकार कहते हैं जो हमारी किताब में लिखा है इसके अलावा जो बाकी सब लिखा है तो बेकार है, इनको दे दीजिए, ये अपने आप निपट जाएंगे। वो दे देते हैं। उसके बाद ऊंटों में रख के हजारों हजार लाखों किताबें लाई जाती हैं और वहां से नई यूनिवर्सिटी बनती है, उसमें बहुत सारी नई चीजें निकली। आप में शायद बहुत से लोगों को नहीं पता होगा कि कोलंबस जब भारत को खोजने निकला था तो उसने जिन नक्शों का प्रयोग किया था वो नक्शा बनाने वाला अल इदरीसी अरब का था और मुस्लिम था। मगर आज, आज क्या स्थिति हो गई? आज जानते क्या स्थिति हुई कि एक बार मैं पहले भी बता चुका हूं एक टीवी डिबेट में जब ये बात होने लगी कुछ दिन पहले, आपको ध्यान हो ना कि 2-3 साल पहले की बात है कि गूगल के ऊपर भिखारी टाइप करो तो इमरान खान की फोटो आ जाती थी। उसको लेके पाकिस्तान ने ऑब्जेक्शन किया। उसने कहा कि साहब चूंकि गूगल का चीफ इंडियन है तो इंडिया ने मैनिपुलेट किया हुआ है, इसलिए गूगल पे भिखारी टाइप करो तो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की फोटो आ जाती है। तो एक टीवी डिबेट में एक पाकिस्तान की पत्रकार महोदया ने हमसे आपत्ति की। मैंने कहा आप बिना वजह परेशान हो रही हैं, हमारे यहां सिर्फ गूगल का चीफ नहीं है, माइक्रोसॉफ्ट का चीफ भी हमारा है, पेप्सी का चीफ भी हमारा है, मास्टर कार्ड का चीफ भी हमारा है, एक समय में, अ, सिटी बैंक का चीफ भी हमारा था, इतने बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन के चीफ हमारे हैं।
हम 75 साल में यहाँ पहुँचे, बेसिकली तो हम और आप बाई डीएनए तो एक ही थे, मगर आपके यहाँ कौन कौन से चीफ है? लश्कर तैयबा का चीफ है, जैश ए मोहम्मद का चीफ है, अलकायदा का चीफ है। भाई दोनों फंडामेंटली एक थे, कहाँ से कहाँ पहुँच गए। इसीलिए मैं कह रहा हूँ, अब मजे की बात आपको बताता हूँ। अब्दुल समद जिनको की पहला पुरस्कार मिला, उनको बाकायदा पाकिस्तान की पार्लियामेंट ने एक एक्ट पारित करके, क्योंकि वो अहमदिया सेक्ट के थे, उनको गैर मुस्लिम घोषित कर दिया। मतलब इससे ज्यादा मजेदार बात नहीं हो सकती कि अगर रो धो के आपको एक कोई साइंटिस्ट मिल गया वो बाहर। डॉक्टर कलाम को जब हम लोगों ने 2002 में राष्ट्रपति बनाया तो आज की सो कॉल्ड सेकुलर ब्रिगेड ने डॉक्टर कलाम का बहिष्कार कर दिया। हम मैं विनम्रता से पूछना चाहता हूँ, मैं पहले भी ये बात कई बार कह चुका हूँ, मैं पूछ रहा हूँ कि आज बुरहान वानी के नमाजे जनाजा में जाते हुए सेकुलर दिखते हैं, याकूब मेमन के नमाजे जनाजा में जाते हुए दिखते हैं, अफजल हम शर्मिंदा हैं के नारे लगाते हुए दिखते हैं। मैं पूछना चाहता हूँ, एक नेता बताइए जो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के नमाजे जनाजा में गया। इसलिए यह बात हिंदू मुसलमान की नहीं है, बात इस बात की है कि आप किस कट्टरपंथी विचार के साथ खड़े होना चाहते हैं। और जो अभी उन्होंने कहा, वास्तविकता में अंतर क्या था? यह देश जब आजाद हुआ उसके बाद हम 26 जनवरी 1950 को जब पहला गणतंत्र दिवस था, आप में से शायद कुछ लोगों को पता हो, कुछ लोगों को नहीं पता हो, हमारा पहला चीफ गेस्ट जानते कौन था? इंडोनेशिया के तत्कालीन राष्ट्रपति अहमद सुकर्णो। और उनकी स्थिति इंडोनेशिया में वो मानी जाती है जैसे हमारे यहां महात्मा गांधी की मानी जाती है, कि मतलब पूरे देश को खड़ा करना और एक सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन। एक तो मजेदार बात यह है। और इंडोनेशिया क्या है? दुनिया का सबसे बड़ा मुस्लिम देश। वहाँ के राष्ट्रपति का क्या नाम था? अहमद सुकर्णो। ये महाभारत वाले कर्ण से प्रेरित है। 1951 फर्स्ट नॉन अलाइन कॉन्फ्रेंस होती है भारत में, गुट निरपेक्ष सम्मेलन। उसमें अहमद सुकर्णो भी आते हैं। और जैसा कि शिष्टाचार भेंट के नाते जब राष्ट्राध्यक्ष जाते हैं तो उनको कुछ भेंट दी जाती है, गिफ्ट दिया जाता है। गिफ्ट जो दिया गया तो अहमद सुकर्णो ने कहा मुझे एक और गिफ्ट चाहिए। तो नेहरू जी ने कहा क्या गिफ्ट चाहिए? कहा चार घड़े गंगा जल। कौन मांग रहा है? इंडोनेशिया का राष्ट्रपति। तो जो पाकिस्तान के काउंटर पार्ट थे उन्होंने कहा यह आप क्या कह रहे हैं, आप मुस्लिम होके गंगा जल लेने की बात कह रहे हैं? तो अहमद सुकर्णो कहते हैं by change of circumstances we might have change our way of worship, but we can not change our forefathers. और झूठ का ऐसा साम्राज्य हमारे दिमागों में बैठा दिया जाता है। इसलिए मैं कहना चाहता हूँ, जो उन्होंने कहा ना कि अब देखिए झूठ का कैसा साम्राज्य है। अभी यहां पे हिजाब की कंट्रोवर्सी हुई। अब मैं आपको चार मुस्लिम प्रधानमंत्रियों के नाम बताते हैं, महिला प्रधानमंत्री जो मुस्लिम देशों की हुई। आप किसी की हिजाब में फोटो देखो तो बताइए। ये बेनजीर भुट्टो बगल में देखिए, कभी हिजाब में फोटो देखे थे? बेगम खालिदा जिया, शेख हसीना, हिजाब में फोटो देखे हैं कहीं? इटली की प्राइम मिनिस्टर रही हैं तांसू सिलर, और इंडोनेशिया की प्रधानमंत्री रही हैं मेघावती सुकार्नो पुत्री। देखिए मजेदार बात देखिए, मुस्लिम है, नाम क्या है? मेघावती सुकार्नो पुत्री। और मोहम्मद साहब की डायरेक्ट डिसेंडेंसी में सिर्फ एक ही परिवार है, शाह हुसैन ऑफ जॉर्डन। मोहम्मद साहब के परिवार को अहले बैत कहते हैं, सबसे मुकद्दस मुकाम उनका इस्लाम में माना जाता है। शाह हुसैन ऑफ जॉर्डन की चार बीवियां हैं, एक की भी आप हिजाब में फोटो नहीं दिखा सकते। मगर उसके बावजूद भारत में उसको मुद्दा बनाना है। मुद्दा बनाना किस लिए है कि लड़ाई लगवानी है, टकराहट करवाना है। टीवी डिबेट में हम लोग थे, जैसे आज हमको इनको सुबह को सुनने का मौका मिला तो बहुत अच्छा लगा। टीवी डिबेट में तो एक डेढ़ मिनट बोलना होता, उसमें भी चिल्ला चिल्ली होने लगती कई बार, तो विषय अलग हो जाता है। बहुत सी हमारी मुस्लिम महिलाएं और बच्चियां जो इस कंट्रोवर्सी के बाद टीवी पे हिजाब पहने आई थी, तमाम के सोशल मीडिया के पुराने जो उसमें फोटोएं पड़ी थी वो जीन्स और टॉप में थी। बहुतों ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट डिलीट कर दिए। इसका अर्थ यह हो गया कि कहीं ना कहीं यह मुद्दा क्रिएट किया गया आपस में आपको टकराहट क्रिएट करने के। इसलिए मैं कहना चाहूंगा एक बात और, जो उन्होंने एक सनातनी मुस्लिम जैसा वर्ड यूज किया, आज पूरी दुनिया में जो कॉन्फ्लिक्ट है वो किस बात का है? पूरी दुनिया में कॉन्फ्लिक्ट सिर्फ ये नहीं है, कोई भारत में ये वाला कॉन्फ्लिक्ट नहीं है कि हिंदू मुसलमान का कॉन्फ्लिक्ट।